दोस्तों, अगर आपका बच्चा एक साल या इससे ज़्यादा एज का है तो आप उसे oats की खिचड़ी बनाकर खिला सकती हैं। मैंने जब अपने baby को oats की खिचड़ी बनाकर खिलाई थी तो उसे काफ़ी पसंद आई थी, इसीलिए मुझे ये आइडिया आया कि ये रेसिपी आप सबके साथ भी शेयर करूँ। oats की खिचड़ी काफ़ी हेल्दी होने के साथ टेस्टी भी होती है, क्योंकि इसमें आप baby की फेवरेट वेजिटेबल्स डाल सकते हैं और आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं वेजिटेबल्स के जो कि आप इसमें डाल सकते हैं। और एक साल का बच्चा काफ़ी छोटा भी होता है, तो इससे हम baby की हेल्दी eating habits को भी develop kara sakte हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए रहेंगे। एक चम्मच गाजर, एक चम्मच टमाटर, एक चम्मच शिमला मिर्च, एक चम्मच कॉर्न, अगर अवेलेबल है तो आप कॉर्न ले सकते हैं, नहीं तो ये ऑप्शनल है। एक चम्मच प्याज और एक चौथाई चम्मच घिसा हुआ लहसुन, यानी कि आप लहसुन को पहले कद्दूकस कर लीजिए। एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई कप oats, आधा लीटर पानी, दो चुटकी गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच नमक। सबसे पहले आप कुकर को गैस पर रखेंगे और उसे गर्म होने पर एक छोटा चम्मच देसी घी का डाल देंगे। इसके बाद जीरा और लहसुन डालना है और आपको थोड़ी देर के लिए उसे फ्राई करना है। इसमें आपको करीबन आधा मिनट लगेगा। अब आपको सब कटी हुई वेजिटेबल्स को साथ में ही डाल देना है और उसे दो से तीन मिनट तक हिलाकर पकाते रहें। जब सारी वेजिटेबल्स थोड़ी सी नरम हो जाएं तो उसके बाद में आपको नमक डालना है और हल्दी डालनी है। इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद इसमें आप पानी डालें और उसको एक उबाल आने दें। पानी को उबालने के बाद आपको उसमें oats डालना है और oats डालने के बाद या तो आप कुकर को एक सीटी दिला सकती हैं या फिर आप उसे खुले में भी पका सकती हैं। अगर आप सीटी दिलाती हैं तो ये बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा और अगर आप इसे थोड़ा सा खिला खिला बनाना चाहती हैं आप इसे एक प्लेट से ढककर भी पका सकती हैं। और अगर आपको पानी कम लगता है आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकती हैं। अगर आपने सीटी दिलाई है तो सीटी लगने के बाद आप कुकर को खोलें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें और थोड़ा सा ठंडा होने पर आप इसे अपने baby को खिला सकते हैं। अगर आपका baby कर्ड लवर है, जैसे कि मेरी baby कर्ड लवर है, तो आप इसे और टैंगी और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इसमें एक बड़ा चम्मच सर्व करते टाइम कर्ड का भी डाल सकती हैं, यानी कि आप इसमें दही ऐड कर सकती हैं। दही ऐड करने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है और बच्चों को ये बहुत पसंद आता है।
इस बात का ध्यान रहे कि जो ये रेसिपी है वो एक साल से बड़े बच्चे के लिए है। अगर आपका बच्चा 12 महीने का हो गया है तो उस टाइम आप इसे ये खिचड़ी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं और ये बच्चे को बहुत पसंद भी आएगी। तो जो भी आपके बच्चे की फेवरेट वेजिटेबल्स हैं, आप वो सब उसे ऐड करके उसे एक न्यूट्रिशियस मील दे सकती हैं। अब जानते हैं कि oats खाने के क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, oats एक अनाज होता है जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। इसमें बच्चों को कैल्शियम और फास्फोरस भी मिलता है, जो कि बच्चों की बोन्स को मजबूत बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। oats में आयरन भी होता है जो कि ब्लड को बढ़ाता है और इसमें मौजूद मैग्नीशियम baby को सारा दिन एनर्जेटिक रखेगा और ये दांतों और हड्डियों की ग्रोथ में भी हेल्प करेगा। oats में जिंक भी होता है जो baby के ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होता है। इसमें विटामिन ई भी बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है जो baby की स्किन को हेल्दी बनाता है और फाइबर भी होता है जो baby के डाइजेशन सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। तो ये थी एक क्विक रेसिपी जो कि बेबीज़ के लिए बहुत हेल्दी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और subscribe करना नहीं भूलिएगा। I'll see you in the next video. Don't forget to like, comment and share with your family and friends. Till then, bye-bye. Take care. Stay healthy.